दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है affiliate marketing के एक और नए और फ्रेश एपिसोड में। आप देख रहे हैं डिजिटल साउटर्स डॉट कॉम। तो दोस्तों आज हम समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आप affiliate marketing को स्टार्ट करना चाहते हैं तो affiliate marketing में google ads का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये रिजल्ट है जिसमें मैंने सेवन पॉइंट नाइन थ्री के खर्च किया है और यहाँ पे मुझे वन सेवेंटी सिक्स क्लिक मिले हैं, सिक्स कन्वर्जन है। हालांकि ये एक्चुअल कन्वर्जन नहीं है, एक्चुअल कन्वर्जन की बात करें तो ये एट कन्वर्जन है, बट यहाँ पे सिक्स कन्वर्जन दिखा रहा है और वन सेवेंटी सिक्स क्लिक मिला है। अगर इंप्रेशन की बात करेंगे यहाँ पर तो इंप्रेशन जो है वो मिला है मुझे four fifty seven, five point four seven. तो इतने इंप्रेशन में ये रेशियो रहा है गूगल एड्स से, जिसका मैंने इस्तेमाल किया था। दस जनवरी से मैंने इसको यूज़ किया था, तो ये दस जनवरी से ये जो चीज़ है हमने इसको यूज़ किया है। अगर आप यहाँ पर देखने की कोशिश करिएगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दस जनवरी से इसके बीच का ये रेशियो है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको और चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे आपको एक चीज़ और दिखा दूँ कि एवरेज सी पी सी मैं जो आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कन्वर्जन डाल देता हूँ, सॉरी परचेज सेल्स नहीं, मैं यहाँ पे कन्वर्जन और कन्वर्जन में डाल देता हूँ ऑल कन्वर्जन, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स दिखा रहा है। तो अगर आप भी google ads का इस्तेमाल करना चाहते हैं और google ads से आप भी इसी तरह की काम करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखिएगा। इस वीडियो में हमने पूरी डिटेल हर चीज़ के बारे में कवर कर रखी है। ये एक वीडियो के बाद से आपको कोई भी और दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक चीज़ और आपको बता दूँ कि जो सेवन नाइन थ्री लगाया है इसमें हमको क्या मिला है और कैसे मिला है, तो मैं एक बारी आपको कैलकुलेटर्स पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे मैं बताता हूँ कि जो मेरा प्रोडक्ट था वो सेवेंटी फाइव डॉलर का था और हमें यहाँ से एट कन्वर्जन मिले हैं। तो एट कन्वर्जन के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये सिक्स हंड्रेड के करीब का होता है और मैंने यहाँ पे जो खर्च किया है ये खर्च किया है सेवन नाइन्टी थ्री यानी एट थाउजेंड रुपीज़। तो एग्जाम्पल के तौर पर बता दें कि अगर मैं कन्वर्ट करके यहाँ पर दिखा दूँ, convert I N R to U S D, तो मैंने यहाँ पर खर्च किया है सेवन नाइन्टी थ्री, तो यहाँ पे हंड्रेड एंड फाइव डॉलर के करीब मैंने खर्च किया है और एग्जाम्पल के तौर पर मुझे जो है सिक्स हंड्रेड डॉलर के करीब मिला है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको डॉलर एक्सचेंज रेट कर दूँ, सो U S D to I N R कर दूँ, तो मैंने यहाँ पर सिक्स हंड्रेड डॉलर निकाले हैं। तो यहाँ पे फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के करीब करीब का आया है एंड मैंने वन हंड्रेड किया है, मतलब it's a very very good amount. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि गूगल एडवर्टाइजमेंट का यूज़ करके आप कैसे ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैं काम करता हूँ, इसके लिए मैं ना एक दूसरा अकाउंट यूज़ निकालता हूँ, जिस अकाउंट को मैंने यूज़ करा है। दूसरे अकाउंट से मैं बताता हूँ कि इसको कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले मान लीजिए कि आपको यहाँ पर गूगल एक अकाउंट है और गूगल अकाउंट में आप इस चीज़ को स्टार्ट करना चाहते हैं <clears throat> तो ये आप कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्विक व्यू स्विच करूंगा यहाँ पे व्यू। अब गूगल ऐड को करने से पहले सबसे पहली चीज़ जो आती है दोस्तों वो आती है कि आपको जो है यहाँ से किस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पे आपको एक click bank का प्रोडक्ट दिखाता हूँ जो एक्चुअल में मैंने प्रमोट किया था। तो इस click bank को प्रोडक्ट को जो मैंने प्रमोट किया था उसको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे लॉगिन मैं करता हूँ। सो <clears throat> एक प्रोडक्ट सेलेक्ट मैं करूँगा, वैसे जनरल एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। ये यहाँ पे नहीं है, ये दूसरा अकाउंट है मेरा। पहले अकाउंट जो है वो मैंने हटा दिया है क्योंकि उस वाले में मेरे को एक प्रॉब्लम आ रही थी। जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि मैंने यहाँ पे sale hundred and ten dollar का जनरेट किया था और ये अकाउंट मेरा सी डी आर अकाउंट में चला गया था। सी डी आर का मतलब होता है कि अब आपको पाँच और यहाँ पर सेल देने पड़ेंगे और वो भी डिफरेंट डिफरेंट कार्ड से, तब जाके ये एक्सेस होगा। तो इसलिए मैंने इस पर प्रमोट करना बंद कर दिया है। तो इसी वाले अकाउंट में मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे, मतलब कौन सा प्रोडक्ट मैंने सेलेक्ट किया था। तो यहाँ पर मैं, आप सीधे सीधे जाइएगा यहाँ पे, तो यहाँ पर जाने के बाद से आपको आपके <clears throat> accounts में जाना पड़ेगा, मार्केट प्लेस में जाना पड़ेगा। तो मैं सीधे मार्केट प्लेस में आ जाता हूँ। मार्केट प्लेस में आके अगर आप यहाँ पे प्रोडक्ट सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको करना होगा ग्रेविटी के हिसाब से। और मेरा क्या कंसर्न होता है कि मैं यहाँ पे दो चीज़ों को देखता हूँ कि पहला जो है कि कौन सा प्रोडक्ट ट्रेंडिंग में है और दूसरा मैं ये चेक करता हूँ कि उसमें हमको कम से कम पचास से ज़्यादा, साठ से ज़्यादा का मेरा जो है उसके अंदर मिले इनकम। तो अगर यहाँ पर देखेंगे तो ये दो प्रोडक्ट जो है वो काफ़ी ट्रेंड में है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है दोस्तों कि अगर आप इसको प्रमोट करते हैं तो यहाँ पे जो मैं ट्रिक बताऊँगा हो सकता है कि इससे आपको दिक्कत हो, क्योंकि ये ऑफिशियल इनका जो डॉक्यूमेंट है उसमें ये कह रहे हैं कि आप इसको प्रमोट नहीं कर सकते, बिड नहीं कर सकते रिव्यू कीवर्ड पे। तो मैंने इसको नहीं किया था। मैं एग्जैक्टली मैं जाऊं आपको बताऊं तो मैंने किया था, मेरा जो प्रोडक्ट था ये था, आम, <clears throat> इस पर मैं दिखा रहा हूँ आपको कि मैंने कौन से प्रोडक्ट को प्रमोट किया था बेसिकली। तो ये जो प्रोडक्ट था, ये ये जो प्रोडक्ट था टेड्स वुडवर्किंग का, ये मैंने प्रमोट किया था। और यहाँ पर एक चीज़ मैं बता दूं कि यहाँ पे पचपन डॉलर दिखा रहा है, लेकिन जो एवरेज मेरा आया हुआ है सेल वो लगभग पचहत्तर का है, यानी कि अपसेल भी यहाँ पर हमको अच्छा खासा मिला हुआ है, ठीक है। तो इसको करने के लिए आपको क्या करना होगा कि सबसे पहले तो एक लैंडिंग पेज बनानी होगी। लैंडिंग पेज बनाने के लिए भी आपको कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं सबसे पहले बताता हूँ कि लैंडिंग पेज कैसे बनाना चाहिए जो कि हाईली कन्वर्टेबल हो।
और जो परफॉर्म बेटर करें। तो लैंडिंग पेज के लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों कि सबसे पहले आपको इनके अफिलिएट पेज पे जाना पड़ेगा, ठीक है, अफिलिएट पेज पर जाना पड़ेगा। अब यहाँ पर क्या है कि इनके बारे में कुछ जानकारी मिलेगी। आप देख रहे होंगे कि एक सौ पच्चीस डॉलर ये बता रहे कि आ, आपको पर सेल पर मिलने वाला है। पचहत्तर percent commission they are sharing, E P C is greater than two, it's a good, क्योंकि ई पी सी का मतलब ये होता है कि अर्निंग पर क्लिक, मतलब अगर दो डॉलर आपको क्लिक पर मिलेगा तो आप जो है अगर हंड्रेड डॉलर हंड्रेड क्लिक देते हैं तो हंड्रेड इंटू टू मतलब लगभग टू हंड्रेड जो है डॉलर का आपकी वैल्यू होगी हंड्रेड का, राइट। तो इतनी वैल्यू के साथ इनका चल रहा है। अगर आप अगर आप ट्रैफिक जो है वो कारगर ट्रैफिक लेके आते हैं, करेक्ट ट्रैफिक लेके आते हैं, तो इसमें कई सारे अपसेल्स की फैसिलिटी है, जैसे कि सिक्सटी सेवन का है, मेन ऑफर फोर्टी नाइन dollar का है और दो अपसेल मिल सकता है यहाँ पे। तो ये एक बेटर ऑप्शन है, बेटर अपॉर्चुनिटी है। लेकिन इसको करने के लिए सबसे पहले जो आपको लैंडिंग पेज की ज़रूरत पड़ेगी वो लैंडिंग पेज आपको बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो लैंडिंग पेज बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, लैंडिंग पेज के लिए आप दो चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पर सर्च करिए, बिंग्स एड में जाके सर्च करिए, बिंग एड। सो यहाँ पर बिंग्स में जाए, बिंग एड में जाइए, लेकिन इसको आ, करने के लिए आप U S A dot O R G proxy का यूज़ कर सकते हैं, यू एस ए प्रॉक्सी। और इसमें मान लीजिए कि आपने यूनाइटेड स्टेट में चेक करना है तो यहाँ पर बिंग डॉट कॉम डालिए और बिंग डॉट कॉम पे यहाँ पर जाइए, बिंग डॉट कॉम, और यहाँ पे गो टू <clears throat> यहाँ पे जाइए। यहाँ पर जाइएगा तो यहाँ पर टेड्स वुडवर्किंग करके आप सर्च करिए, टेड्स वुडवर्किंग, ठीक है जी, Ted's woodworking, Ted's woodworking search करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएगी जिस पर ऐड चल रहा होगा। आपको करना क्या है कि इस पर क्लिक करना है हर एक पोर्टल पे। हालांकि मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगा कि आपको क्लिक करना है, क्योंकि ये जो है थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत पंगा करता है। और साथ में आप ये देख रहे हैं ना, ये वाले जो ऑप्शन है इसको भी आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो है काफ़ी अच्छी अच्छी वेबसाइट्स जो है वो बन के रेडी है। इसी तरह का <coughs> एक वेबसाइट आपको बनाना है, ठीक है। और इस वेबसाइट से, इस तरह की वेबसाइट से जो है आपका काम हो जाएगा, बहुत अच्छा से हो जाएगा। अगर आप इसको और अच्छे से देखना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको कॉपी कर लीजिए और कॉपी करके यहाँ पे आप जाके इसको पेस्ट कर दीजिए। तो ये बेसिकली जो है टेड्स वुडवर्क का ये जो पोर्टल है ये आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब इसी चीज़ को आपको बनाना है। अब इस चीज़ को बनाने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पर आप दो चीज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक तरीका देखने की कोशिश कर रहा हूँ, हालांकि यहाँ पर तो इन्होंने क्लिक फनल पे नहीं बनाया है, लेकिन इसको आप चाहें तो बना सकते हैं। मैं इसके लिए एक इस्तेमाल करता हूँ पाइपलाइन प्रो का, ठीक है।
सो पाइपलाइन प्रो का मैं इस्तेमाल करता हूँ। पाइपलाइन प्रो आप चाहें तो ले सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक में दे रखा है, काफ़ी अच्छा है। आ, मेरे लिए तो ये काफ़ी बेटर काम किया है, अगर आप भी करेंगे तो यहाँ पर बेटर काम करेगा, क्योंकि मैं आ, इसके अलावा ऑलरेडी कई सारे बिजनेस में हूँ, तो आपको पता होगा कि मैं स्टार्टअप अथॉरिटी मेरा यूट्यूब चैनल है, तो उसके थ्रू भी मैं इसके साथ जुड़ा रहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप जाएंगे पाइपलाइन प्रो के अंदर तो ये काफ़ी बेहतर है, बेटर है। <clears throat> Thirty seven dollar में ये आपको मिलता है और लाइफ टाइम एक्सेस होता है। मेरे को यहाँ पर क्या फ़ायदा होता है दोस्तों, क्योंकि मैं इसमें ना अपॉर्चुनिटीज़ को भी देखता हूँ। अगर आप देखोगे तो मेरे जो लीड्स वगैरह आते हैं उन लीड्स को भी मैनेज करने का जो काम होता है, ये मुझे आराम से ये इसके बारे में भी जानकारी मिल जाती है और मैं प्रॉपर फॉलोअप इसको कर पाता हूँ, ठीक है जी। तो इस पर्पज़ से भी मैं मुझे जो है ये बेटर लगा है। तो आप चाहोगे तो इसमें बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जाना है और एक फनल क्रिएट करना है, न्यू फनल क्रिएट करना है फनल के नेम से, और फटाफट आप इसको बना सकते हैं। अगर आप इस पाइपलाइन प्रो से कैसे लैंडिंग पेज बनाने हैं उसके बारे में अगर नहीं जानते हैं या इस तरह के लैंडिंग पेज बनाने के बारे में जानना सीखना चाहते हैं तो आप इसके लिए एक काम कर सकते हैं। आप जो है मेरा ये वीडियो जो दिख रहा है इस वीडियो पर जाइए और यहाँ पर जाकर के देख सकते हैं, मैंने वहाँ पर बताया है ए टू जेड की किस तरह से इसका इस्तेमाल करके बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और क्लैरिटी के साथ बता दूँ कि जब भी आप जाएंगे तो यहाँ पे कई सारे <clears throat> website का आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे यही सेम चीज़ जो इस बंदे ने बना रखा है वही सेम चीज़ इस बंदे ने भी कॉपी कर रखा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि लैंडिंग पेज वही सबसे ज़्यादा बढ़िया चल रहा है जो लैंडिंग पेज इस तरह के बने हुए हैं। अब एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं लेता हूँ कि यहाँ पर एक और ये लैंडिंग पेज है, यहाँ पे हालांकि खुल नहीं रहा है तो आप इसको यहाँ पे खोल सकते हैं। तो यहाँ पर भी देखिएगा तो यहाँ पे भी लगभग कुछ उसी तरह का लैंडिंग पेज यहाँ पे भी बना बनाया हुआ है, ठीक है। तो लैंडिंग पेज का आपको समझ में आ गया। इसके अलावा अब आपको जरूरत पड़ेगा दोस्तों कि कीवर्ड्स का, कि कीवर्ड कहाँ से लेकर के आना है। तो सबसे पहले आपको कीवर्ड रिसर्च टूल में जाना होगा। यहाँ पर दो तरह की चीज़ें हो सकती हैं, एक तो आपको प्लान करना होगा और एक आप ऐसे काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे चूंकि मुझे इंडिया में नहीं करना है, मुझे करना है यूनाइटेड स्टेट में, सो मैं हमेशा यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट करता हूँ, क्योंकि click bank और इस तरह के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसका सबसे बड़ा जो कंज्यूमर होता है वो click bank का, वो यूनाइटेड स्टेट वाले ही होते हैं। तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा, मैं दो कीवर्ड्स पर ही काम करूँगा दोस्तों। मैं काम करूँगा टेड्स वुडवर्किंग, टेड्स वुडवर्किंग का काम करूँगा। टेड्स वुडवर्किंग में मैं जो है सिंपल सिंपल उसी के नाम को इस्तेमाल करूँगा एज अ रिव्यू कीवर्ड, ठीक है। तो रिव्यू कीवर्ड क्यों? क्योंकि रिव्यू कीवर्ड से वो हंड्रेड परसेंट बायर्स आते हैं, ठीक है। तो ये एक बेटर चीज़ होता है टेड्स वुडवर्किंग या किसी भी प्रोडक्ट के साथ आप काम कर रहे हो तो, तो यहाँ पे आप रिव्यू कीवर्ड सर्च कर सकते हो। इसके अलावा टेड्स वुडवर्किंग में टेड्स वुडवर्किंग को दोनों को एक साथ लेके जा सकते हो, या Ted's woodworking customer review आप यहाँ पे कर सकते हो।
क्योंकि यही कीवर्ड मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ। दो कीवर्ड का मैं इस्तेमाल करूँगा और इसको मैं सर्च करने की कोशिश करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर देखोगे कि टेड्स वुडवर्क कस्टमर रिव्यू में आपको सिर्फ यहाँ पे दो ही मिल रहे हैं, एक दो दस सर्च है। और अगर आप ईयर ऑन ईयर देखेंगे यहाँ पे तो निन्यानवे नाइन्टी वन रुपीज़ से टू फोर्टी फाइव रुपीज़ के बीच में ये बिड मिल रहा है, जहाँ पर टेड्स वुडवर्किंग के रिव्यू से रिलेटेड आपको यहाँ पर मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और है जिसको आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। वो ध्यान देने वाली ज़रूरत ये है दोस्तों कि जैसे आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा कि और भी बहुत सारा कीवर्ड्स यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। Ted's woodworking plan review, this is a good keyword, ठीक है। Ted's woodworking review, this is a good keyword. Ted's woodworking review, this is a good keyword. So आपको क्या करना है कि टेड्स वुडवर्किंग रिव्यूज के जो भी कीवर्ड्स हैं आपको उन कीवर्ड्स को पिक करना है, उन्हीं कीवर्ड्स को पिक करना है और आपको जो है इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेज आता है फॉरकास्ट का। तो फॉरकास्ट में क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ से भी यूनाइटेड स्टेट जो इंडिया है इसको आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको करना है यूनाइटेड स्टेट, यूनाइटेड स्टेट। तो यूनाइटेड स्टेट में आप जब यहाँ पर सर्च करके जाएंगे तो यहाँ पे मैं कीवर्ड्स को पोस्ट कर पेस्ट करता हूँ जो कीवर्ड्स हमने वहाँ पे लिया हुआ है। लेकिन मैं यहाँ पर क्या करूँगा दोस्तों, मैं यहाँ पे करूँगा कि फ्रेज मैच, क्योंकि मैं उन्हीं कीवर्ड्स को चाहता हूँ कि उसी कीवर्ड्स पर मेरा है जब कोई बंदा कीवर्ड्स का रिव्यू लिखे, अदरवाइज हम सारे कीवर्ड्स पर नहीं दिखाने वाले हैं, ठीक है जी। तो ये जो है आपको करना है और इसको आपको कर देना है सेव। मैं इसको ग्रुप का नाम देता हूँ ads one zero one group, create कर दिया और मैंने इसको कर दिया सेव, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या चीज़ें मिलेंगी आपको कि यहाँ पर सी पी सी जो है वो चार सौ का सी पी सी एवरेज आ रहा है, ठीक है, चार सौ का सी पी सी आ रहा है। अगर मैं इसमें देखूँ तो इसका सी टी आर नहीं बता रहा है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे टेड्स वुडवर्किंग का तो यहाँ पे तीन सौ छप्पन का सी पी सी जो है वो जा रहा है। एक और मैट्रिक्स मैं डाल देता हूँ, जैसे कन्वर्जन रेट, अगर मैं तीन परसेंट दो परसेंट का कन्वर्जन रेट डालता हूँ मान के चलो, सो दो परसेंट के कन्वर्जन रेट में मेरे को यहाँ पे अभी यहाँ पे ज़ीरो कन्वर्जन दिखा रहा है, ठीक है, चौदह क्लिक यहाँ पे मिल रहे हैं और हमने फाइव पॉइंट टू के दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको कन्वर्जन चेक करना है तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। हालांकि कस्ट कर पर कन्वर्जन जो है यहाँ पर दिखा रहा है अट्ठारह के average C P A cost per acquisition, जो बहुत ज़्यादा है, हालांकि ऐसा होता नहीं है, ठीक है। जनरली होता यह है कि जब आप सौ क्लिक भेजते हो तो सौ में से दो कन्वर्जन जो है वो जनरली आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये मेरा एक एवरेज रेशियो रहा है, क्योंकि अगर आप इसको भी देखने की कोशिश करेंगे जो मैंने अभी कीवर्ड प्लान्स जो मैंने आपको दिखाया था, तो इस कीवर्ड्स पर भी देखिएगा तो यहाँ पे आपको <clears throat> इसको मैं थोड़ा सा एक्सपेंड करता हूँ। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पर क्या है कि इसका जो सर्चिंग है, टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू का जो सर्च है, ये जो है यहाँ पे अड़सठ रुपये से लेके एक सौ छब्बीस रुपये के बीच का हाई रेंज वैल्यू आ रहा है। This is in India, so मैं इसको इंडिया से हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर देता हूँ यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है जी, यूनाइटेड स्टेट। तो <clears throat> यहाँ पर जो मेरे को देखने को मिल रहा है वो कुछ इस तरह का ही है, ठीक है, कुछ इस तरह का है। एक बारी मैं रिफ्रेश कर देता हूँ इसको यूनाइटेड स्टेट का, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पर क्या होगा कि टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू जो है वो हमारे को सब में दिखने लगा है। और यहाँ पर देखेंगे कि आपको जो है दो सौ छियालीस रुपये का मैक्सिमम सी पी सी जा रहा है। तो ये जो गेम है वो आप एग्जैक्ट कीवर्ड पर यहाँ पर आप खेल सकते हैं। तो आ, मैं इसी को लेके चलूँगा और इसी पर ऐड बनाने की कृपा करूँगा, ठीक है जी। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सीधे सीधे बेस पर जाना है यहाँ पे, और यहाँ पर एक ऐड बनाना है। एग्जैक्ट ऐड को कॉपी करना है आपको और इससे जो है आपको रिजल्ट मिल जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, इसमें जाना है और यहाँ पर आपको सर्च कैंपेन पर क्लिक करना है, ठीक है। अब चूंकि आपकी वेबसाइट यहाँ पर विजिट करनी है तो आप यहाँ पर वेबसाइट पे डाल सकते हो। मैं यहाँ नहीं डालूंगा, मैं इसको बाद में देखूंगा कि कहाँ डालना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेड्स करके डाल देता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ है कि आपको डिस्प्ले नेटवर्क को तो यूज़ ही नहीं करना है, साथ में आपको इसको भी यूज़ नहीं करना है। गूगल पार्टनर्स को आपको यूज़ नहीं करना है, ये पैसे आपके लेके जाएगा, कोई रिजल्ट नहीं देगा। <clears throat> इसके अलावा आपको क्या करना है यहाँ पे कि आपको जो है ये कंपेन डेट सेलेक्ट करना है, यू आर एल आप चाहें तो डाल सकते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। डोमेन सेटिंग करना चाहें तो कर सकते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और ऐड आपको कब कब रन करना है यहाँ पर ये कर सकते हैं। तो मैं यूनाइटेड स्टेट में रन करता हूँ तो मेरा जो कंसर्न होता है वो ये होता है कि मैं शाम को छः बजे से रन करना शुरू करता हूँ, छः बजे से बारह बजे तक, और फिर नेक्स्ट मैं बारह बजे से लेके और नेक्स्ट डे मैं रन करता हूँ नौ बजे के बीच तक, ठीक है जी, नौ बजे तक मैं इसको रन करता हूँ। तो आप भी चाहें तो इतना देर का ही कंपेन और इतना देर का ही बजट रख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको सबसे पहले एंटर लोकेशन करना है और यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट को क्लिक करना है। सो यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट को आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद से इस स्टेज पर आपको जाकर के एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि people in are regularly in your target location. तो मुझे ये वाला सेलेक्ट करना है क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि जो यूनाइटेड स्टेट में अभी रह रहे हैं लोग उन्हीं को ये ऐड दिखे। इसके बाद <clears throat> people excluded, जो भी अलग लोकेशन के हैं उनको एक्सक्लूड कर दे, उनमें हमारा इंटरेस्ट नहीं है। इंग्लिश हमारा लैंग्वेज हमेशा रहेगा क्योंकि जो विदेश के लोग हैं वो उनको इंग्लिश ही समझ में आती है, तो इंग्लिश हमारा रहेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ आप देखिएगा कि यहाँ पर अगर कोई बंदा टेड्स में इंटरेस्टेड रख रहा है तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। तो यहाँ पर हम कोई सर्च नहीं करेंगे, यहाँ पर एज it is छोड़ देंगे, ठीक है।
अब बजट की बात आती है तो बजट के लिए मैं बोलूँगा आप मिनिमम पंद्रह सौ रुपये से लेके चलो, क्योंकि कम से कम चार पाँच क्लिक जो है आपको मिलना चाहिए। अगर दो सौ रुपये का ही होता है तो लगभग आठ दूनी सोलह, लगभग आठ क्लिक जो है आपको जनरली मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको कहूँगा कि आप यहाँ पे कन्वर्जन पे फोकस करें और साथ में कॉस्ट पर सी पी ए देना है। यहाँ पे मैं सी पी ए को प्रीफर नहीं करता हूँ। यहाँ पर मैं जो है आ, <clears throat> मेरा जो कंडीशन होता है कि मैं सीधे सीधे करता हूँ manual C P C. Manual C P C में जाता हूँ और ऑप्टिमाइज फॉर कन्वर्जन जो होता है मेरा टारगेट होता है कि ऑप्टिमाइज करेगा, कन्वर्जन ऑप्टिमाइज करेगा और मैनुअल सी पी सी का मैं इस्तेमाल करूँगा, ये मेरा टारगेट होता है। इसके बाद से जो कन्वर्जन की सेटअप होती है, कन्वर्जन सेटअप के बारे में आपको पता होगा कि आ, click bank से कैसे कन्वर्जन सेटअप किया जाता है। अगर आपने कन्वर्जन के लिए बना रखा है तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे एक डेमो आपको थोड़ा सा दे देता हूँ कि कन्वर्जन सेटअप कैसे करते हैं। तो कन्वर्जन सेटअप के लिए या फिर आप जो है कन्वर्जन सेटअप के लिए कोई वीडियो बनाने के लिए बोलिएगा तो मैं गूगल का कन्वर्जन सेटअप कर दूंगा, बता दूंगा। कन्वर्जन सेटअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रीज़न उसका ये है कि जब तक आपका कन्वर्जन सेटअप नहीं होगा तब तक एग्जैक्टली आपका जो गूगल एडवर्टाइजिंग है इसको पता नहीं चलेगा कि, कि हो क्या रहा है, ठीक है। तो वो कन्वर्जन लेवल पर ये कंपनी जो है गूगल जो है वो ऑप्टिमाइज़ नहीं करेगा। यहाँ पर इसको यही वाला सेलेक्टेड रखने देना है। अब आता है दोस्तों यहाँ पे, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। चूँकि आप गूगल पे कर रहे हैं तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखाता हूँ कि अगर आप जो है इसको सर्च करेंगे तो कैसे करना होगा। यहाँ पे आप जैसे मान लीजिए कि बिंग का आप ये इस्तेमाल कर रहे हैं, बिंग डॉट कॉम, और टेट्स वुडवर्किंग का कर रहे हैं यहाँ पे, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, टेट्स वुडवर्किंग रिव्यू, ठीक है, टेट्स वुडवर्किंग रिव्यू में जाना है। रिव्यू में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा, तो मैं हमेशा इन चीज़ों को प्रीफर करता हूँ यहाँ पे, जहाँ पर ये जो चीज़ है, ये साइट लिंक जो है, ये ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो हम भी लोग यही करेंगे, इन सारी चीज़ों को यहाँ पे ऐड करने की कोशिश करेंगे अपने ऐड कैंपेन के अंदर। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे आ, साइट लिंक जो है इसको यहाँ पर ऐड करने की कोशिश करता हूँ। तो ये जो है आपका हो गया, ये साइट लिंक हो गया, ठीक है। साइट लिंक के अंदर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं कि यहाँ पे लिख सकते हैं check step by step plan for plans for प्लान, ठीक है। और यहाँ पे भी आप कुछ भी दे सकते हैं, बट मेरा जो मेन मकसद ये होता है कि इस वाले चीज़ को, साइट लिंक को हम रखें, ठीक है। यहाँ पे कॉल आउट एक्सटेंशन भी आता है, तो कॉल आउट एक्सटेंशन पे भी आप दे सकते हैं। हालांकि मैं ये प्रीफर करूँगा कि आप साइट लिंक्स ना करें, साइट लिंक्स को चाहे तो रख सकते हैं, ये बेटर चीज़ है, बट आप कॉल आउट एक्सटेंशन में आप जाइएगा तो यहाँ पे कॉल आउट में स्टेप बाय स्टेप प्लान्स जो है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे कि आ, मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है इसके अंदर। सो स्टेप बाय स्टेप डालना है तो इसको आप डालिए स्टेप बाय स्टेप। इसके अलावा आप जो है दूसरा जो है sixty minute sixty day money back guarantee, this is one of the best thing, आप इसको यहाँ डाल दीजिए। फिर इसके बाद से आपको where to buy, so official website का आपको जो है लिंक देना होगा, तो यहाँ पे आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर वेयर टू बाय, ठीक है, और यहाँ पर गूगल पे आप एक चीज़ और दे सकते हैं कि लिमिटेड टाइम ऑफर, ये जो है बहुत ज़रूरी चीज़ है, तो इसको आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर इसको दे दिया और इसको मैंने कर दिया सेव, ठीक है। ये इन चार चीज़ों का मैं इस्तेमाल करूँगा। जो ये चार चीज़ें आपकी आएंगी वो स्टेप बाय स्टेप यहीं पे आ जाएगा, आप ये भी यूज कर सकते हो। और आप चाहो तो इसके इस तरह से ये डिस्क्रिप्शन के बाद ये इस तरह से आएगा, ठीक है। और इसके अलावा आप ये भी अगर डालते हो तो भी एक बेटर ऑप्शन या बेटर जो है वो आएगा। इसका रीज़न क्या है दोस्तों कि जैसे आप देख रहे हैं कि इतने सारे एड्स दिख रहे हैं, मैंने आपको ये वाला चीज़ करके दिखाया, ठीक है। अब ये वाला जो चीज़ दिखाना है यहाँ पे, तो यहाँ पर क्या होगा कि एड स्पेस जो है वहाँ पे आपको ज़्यादा मिलेगा, और जब यहाँ पर ज़्यादा मिलेगा तो इसका सिंपल सिंपल सा मतलब ये होता है कि आपके साइट पर क्लिक जो है वो आने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> इसको करने के बाद से आपको क्या करना होगा कि आपको सिंपली नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद से कॉल आउट एक्सटेंशन की आपको ज़रूरत नहीं है, सेव एंड कंटिन्यू करना है। सेव एंड कंटिन्यू करके आपको आगे जाना है। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि time cannot overlap, so overlap हमने जीरो जीरो तक लिखा है तो हमने जीरो जीरो फिफ्टीन कर देते हैं, अब ओवरलैप खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर हमने क्या किया कि इसको करा save and continue. Save and continue करेंगे तो ये कह रहा है कि time can not be overlap, again it's saying can not be overlap, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये छः बजे का बात है तो मैं यहाँ पे गलती कर दिया हूँ, मैंने यहाँ पर मुझे रखना चाहिए था शाम को छः बजे यानी अठारह से करना चाहिए था, और ये zero zero it's perfect perfect, so it's not the problem, ठीक है। सो, फिर से मैं जाता हूँ यहाँ पे, इसको सेवन कंटिन्यू करता हूँ। ये सारे प्रॉब्लम आपको भी आएगा जब आप google ads पे काम करोगे तो। <clears throat> ये चीज़ें आएंगी। अब यहाँ पर ऐड ग्रुप का नाम देना है। ऐड ग्रुप ये करके रिव्यू कीवर्ड आप डाल रहे हो, आप रिव्यू डाल सकते हो, डालने की कुछ भी डाल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपको बजट देना है। तो बजट कैसे देना है? बजट देने का सिंपल सिंपल मतलब है कि जो आपने रिसर्च किया था उसके हिसाब से। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, मैं जो है अभी के लिए सौ रुपये का बजट इसको देता हूँ कि कॉस्ट पर क्लिक, मैं इसको ऑप्टिमाइज होने दूंगा, ठीक है। अब यहाँ कीवर्ड की बात आती है तो जो कीवर्ड हमारा वहाँ से मिला था उन्हीं कीवर्ड्स का हम इस्तेमाल करेंगे। और वो कीवर्ड्स क्या थे कि पहले कीवर्ड्स थे यहाँ पे टेड्स वुडवर्किंग का। मैं यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर मैं फिर से उस चीज़ को आपको दिखा देता हूँ। कीवर्ड प्लानर न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो <clears throat> मैं यहाँ पे करूँगा टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू, ठीक है जी। हमारा जो है टेड्स वुडवर्किंग प्लान्स रिव्यू, तो हम इसको रिव्यू पे क्लिक कर लेते हैं, टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू। इसको हम क्लिक कर सकते हैं, आप प्लान्स रिव्यू कर सकते हो, डायरेक्ट रिव्यू कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, it's not a problem. So यहाँ पे आपको जाना है, मैंने हालांकि सर्च किया था सत्ताईस तारीख को, तो ये मेरे पास यहाँ पे कीवर्ड का ये सेट जो है मेरे को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं इन्हीं सब पर जाऊँगा। मैं यहाँ से इसको कॉपी किया, कॉपी किया और इसके अंदर इसको मैंने डाल दिया। इसी तरह से सिमिलरली ये जो सारे कीवर्ड्स मेरे पास आए हुए हैं, इन सारे कीवर्ड्स को मैं करूँगा। और मेरा मेन मकसद दोस्तों है रिव्यू कीवर्ड पे टारगेट करना, ठीक है। तो रिव्यू कीवर्ड पे टारगेट करने के लिए आप ऐसा ही कुछ कर सकते हैं। कस्टमर रिव्यू दे सकते हैं, हालांकि कस्टमर रिव्यू तो अभी इसमें ज़रूरत होती नहीं है। मेडिकल जब प्रोडक्ट आप प्रमोट कर रहे होते हैं तो कस्टमर रिव्यू की ज़रूरत होती है। तो एज it is हम इसको रखेंगे, उस पर व्यू नहीं आ रहा है तो हम इसको देंगे ही नहीं, क्योंकि हमें उसमें क्या डालने से फ़ायदा जब उस पर हमें व्यू ही नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर ये कर दिया। अब इसके आगे पीछे आपको क्या करना है, इसके आगे पीछे आपको लगाना है ये वाला ब्रैकेट, ये आपको बड़ा ब्रैकेट यहाँ पर यूज करना है। बड़ा ब्रैकेट का मतलब क्या है दोस्तों, बड़ा ब्रैकेट का मतलब ये है कि इससे जो है हमको हाईली टारगेटेड कीवर्ड्स पर ही रैंक करने का मौका मिलेगा। इसके अलावा किसी भी कीवर्ड पर हम रैंक नहीं करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर ये जो बता रहा है कि अगर आप सौ रुपये का देते हो तो एवरेज सी पी सी इतना आएगा, क्लिक पर डे जो है वो आपको नहीं मिलेगा। अगर मैं इसको दो सौ कर देता हूँ तो दो सौ का चेक कर लेते हैं, दो सौ पे भी ये नहीं दे रहा है। अगर मैं तीन सौ कर देता हूँ <clears throat> तो भी नहीं दे रहा है। तो ये मेरे ख्याल से कुछ बजट यहाँ पर सेट हुआ है। कॉस्ट पर डे ये मान के चल रहा है सेवेंटी फाइव रुपीज़। चलो ये हम आ, इतना बजट लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, not a problem. हम इसको रन करेंगे, टेस्ट करने की कोशिश करेंगे। हमारा मैक्सिमम बजट दो दो सौ रुपये होगा और इसी पर हम टेस्ट करेंगे। आप चाहें तो इसका और भी ग्रुप बना सकते हैं, मैं एक ही ग्रुप पर टेस्ट करूंगा, इससे अलावा नहीं टेस्ट करूंगा।
अब आता है दोस्तों कि ये जो है आपको यहाँ पर कैसे काम करना है। तो अब मैं आपको बता दूं कि जो भी आप बनाएंगे पोर्टल, जैसे मान के चलिए कि मैं इसी को प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूँ, official dot Ted's woodworking discount dot com, ठीक है जी, इसको मैं प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब इस पर क्या होगा दोस्तों कि यहाँ पर आप जो है रिव्यू जरूर लिख दीजिएगा, कस्टमर रिव्यू जरूर लिखिएगा, क्योंकि ये अथॉरिटी जो है इससे बिल्ड होती है। तो मैंने यहाँ पर इसको डाल दिया। यहाँ पर डालने के साथ साथ ये जो है बोलेगा डिस्काउंट ऑफर, यहाँ पर आप डाल दीजिए डिस्काउंट और यहाँ पर डाल दीजिए ऑफर। अब यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि ये चार कीवर्ड्स जो है वो यहाँ पर रिव्यू करके लिए आ रहा है। तो मैं यहाँ पर एक ट्रिक लगाऊंगा, मैं यहाँ पर ट्रिक लगाऊंगा क्या कि मैं यहाँ पर लिखूंगा कीवर्ड इंसर्शन, ठीक है जी, और ये सेंटेंस केस या टाइटल केस में मैं डाल दूंगा और इसके बाद इसको मैं अप्लाई करूंगा। और अगर ये चीज़ नहीं आता है, मान लीजिए कि ये हमारा तीस पैंतीस कैरेक्टर के बाहर जाता है, तो इसको आप लिख सकते हैं टैट्स वुड वर्किंग, ठीक है, प्लान, ठीक है जी। सो ये आप लिख सकते हैं और इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे फ़ायदा क्या हुआ कि ये जो चारों कीवर्ड्स हैं, ये चारों कीवर्ड्स आपके इसके अंदर इंक्लूड हो गए। जैसे अगर कोई भी डालता है तो टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू वगैरह करके आपका यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ वो ये है कि यहाँ पर आप इसको डाल सकते हैं इतना प्रोजेक्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप जाइए और यहाँ पर डालिए this is the product project, और यहाँ पर आप इसको कोशिश करिए कि पहले नंबर पर इसको फिक्स करें। ये वाला जो काम है ये पहले नंबर पर होगा। आप इसमें कैप्स लॉक वगैरह जो है जो भी आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा अगर आप कोई रिव्यू या ऑफर देना चाहते हैं तो वो रिव्यू और ऑफर दे सकते हैं। आप जो है यहाँ पर जैसे क्लेम सेवेंटी सिक्स डॉलर के करीब आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। Today discount at sixty seven dollar करके यहाँ पे आ रहा है, आप इसको यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसको आप कोशिश करिए कि ये वाला जो चीज़ है इसको आप लास्ट में रखें, ठीक है, लास्ट में रखें। और एक चीज़ और यहाँ पर मैं बोलूँगा आप डाल दीजिएगा यहाँ पर claim seventy six seventy seven percent discount today. So this is the trick actually कि कोई भी बंदा अगर आता है तो वो जो है इस ट्रिक को यूज कर सके, यूटिलाइज कर सके, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है सो, आप इसको यूज कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट करके ये डाल दीजिएगा। ये जो है बीच में कहीं ना कहीं आपका ये सिक्सटीन हंड्रेड प्लान के जगह पे कहीं ना कहीं ओवरलैप होगा। ये आप इसको देखिएगा तो ये ओवरलैप हो जाएगा। तो आप जो है इसको ऐसे करिएगा, आपका एड स्ट्रेंथ जो है वो एवरेज हो गया। अब आपको यहाँ कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब नेक्स्ट में चीज़ें आती है डिस्क्रिप्शन देने की। तो डिस्क्रिप्शन के लिए अगेन आप वही कंसेप्ट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं कि ये जो है यहाँ से आप इसको सीधे सीधे यहाँ कॉपी कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फैंसी बनने की ज़रूरत नहीं है। कॉपी कीजिए और यहाँ से फिर से जाइए और इसका जो दूसरा वाला है वो भी आप कॉपी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है आप किस पे चला रहे हैं, ये आप गूगल पे चला रहे हैं, तो इस डजेंट मैटर। थोड़ा बहुत चेंज कर लेना चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं भी करें तो आपका कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। ये अड़तालीस है, आप इसमें चाहें तो डाल सकते हैं। सो यहाँ पर आप एक चीज़ और यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे कस्टमर रिव्यू, आप यहाँ पे इसको नहीं डाल सकते, कॉमा दे दीजिए और यहाँ पर आप डाल सकते हैं कस्टमर रिव्यू, ठीक है। तो टेड्स वुडवर्किंग रिव्यू करके आप जो है यहाँ पे डाल सकते हैं, क्योंकि कीवर्ड्स का जो इस्तेमाल जो है जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है, ठीक है जी। ये आपको कर देना है। अब आपको यू आर एल इस यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, अब यहाँ पे करना है save and continue, that's it. आपका जो ये ऐड है ये बन के रेडी हो गया। यहाँ पर कुछ पंगा आ रहा है, इसमें क्या कर सकते हैं, ये कह रहा है कैपिटलाइजेशन का इशू है, प्रोनाउंसिएशन वगैरह का, तो मेरे ख्याल से ये यहाँ पे डी हो सकता है, ऑफर का ओ छोटा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टुडे करके यहाँ पर आ रहा है, तो ये कह रहा है कि आप इतना बड़ा टुडे ऐसे नहीं लिखिए, तो मैंने ऐसे कर दिया, भैया चलो ठीक है गुरुदेव, ये कर दिया टुडे, ठीक है, that's it. अब मैं इसको फिर से सेव करने की कोशिश करता हूँ, सेव एंड कंटिन्यू, ओके। ये कह रहा है नो ट्रैफिक एक्सपेक्टेड, ठीक है, इसके ट्रैफिक की वजह से ये तो कुछ दिक्कत आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। हम एक काम करते हैं, इसको रिव्यू में डाल देते हैं और रिव्यू में डाल के हम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये कंपेन जो है वो बिल्ड करना है और इस कंपेन को बिल्ड करके और आपको जो है अपने वर्क को स्टार्ट करना है, ठीक है। सो मैंने इसको पब्लिश मार दिया <clears throat> और हम चेक करेंगे कि क्या क्या कैसा सिचुएशंस आ रही है। तो हमारा टेड्स वुडवर्किंग का इस तरह से जो ऐड है ये हमारा दिखेगा, अंडर रिव्यू में हमारा है। तीन कीवर्ड पे चलाएंगे, तीन कीवर्ड्स पे रिजल्ट देखेंगे कि क्या ये रिजल्ट रहता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से गूगल एड कैंपेन का इस्तेमाल करके और आप भी इसी तरह के रिजल्ट को पा सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारा चीज़ कंफर्म हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन होगा तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ affiliate marketing के ट्रिक्स, टिप्स और वेबसाइट ब्लॉगिंग से रिलेटेड टिप्स के लिए डिजिटल साउटर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं नए एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय भारत।
Preview.